Welcome to our channel Tech Mechanical and Electrical. CSIR Structural Engineering Research Centre का तरफ से आज वैकेंसी निकल के आया है। तो वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसी है, आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है, ट्वेल्थ वालों के लिए वैकेंसी है। तो क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, एज क्राइटेरिया क्या होगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, तो सब कुछ मैं डिस्कस करूंगा धीरे धीरे। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना। जो भी स्टूडेंट आज मेरा चैनल में नया है वो सभी स्टूडेंट चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को अपडेट सबसे पहले मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं, अगर हम लोग न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट सेक्शन पे आएंगे, इसका बाद व्यू ऑल सेक्शन पे जाने के बाद एक नोटिफिकेशन आएगा कि driver and technician and secretariat post के लिए जो वैकेंसी है तो उस पर क्लिक कर देना है और एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। तो नोटिफिकेशन डाउनलोड होने के बाद आप देख सकते हैं ये जो नोटिफिकेशन नंबर है A C hyphen one slash two zero two one. तो आप देख सकते हैं वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसी है। तो पहले administrative post junior secretariat assistant general के लिए चार पोस्ट है, तीन अनरिजर्व के लिए और एक पोस्ट ओबीसी के लिए। ट्वेल्थ पास आप लोग का होना चाहिए, जिसको बोलते हैं इंटरमीडिएट पास आप लोग का होना चाहिए, और टाइपिंग स्पीड आप लोग का होना चाहिए, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी आप लोग का होना चाहिए। टाइपिंग स्पीड इंग्लिश में होना चाहिए थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट और हिंदी में होना चाहिए थर्टी वर्ड पर मिनट। ओके, और जनरल वालों के लिए जो एज लिमिट है ट्वेंटी एट ईयर्स है और ओबीसी वालों के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा, इसीलिए ओबीसी का मैक्सिमम एज थर्टी वन ईयर्स है। इसका बाद आप देख सकते हैं पे मैट्रिक्स लेवल टू पे आप लोगों को क्या सैलरी मिलेगा, पे बैंड उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ। इसका बाद आप देख सकते हैं junior secretariat assistant F N A, तो इसके लिए दो पोस्ट है, एक अनरिजर्व के लिए और एक ओबीसी के लिए। तो सेम एज क्वालिफिकेशन है और सैलरी स्ट्रक्चर भी सेम है, जैसा कि ये जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट जनरल का था वैसे है। इसका बाद जो junior secretariat S N P है, तो इसके लिए भी दो पोस्ट है, एक अनरिजर्व के लिए और एक एससी के लिए। Same age qualification, same essential education qualification and जो पे मैट्रिक्स लेवल टू सेम सब कुछ होगा। ओके, इसका बाद आप देख सकते हैं ड्राइवर पोस्ट है, तो ड्राइवर पोस्ट के लिए दो वैकेंसी है, एक अनरिजर्व के लिए और एक ओबीसी वालों के लिए। तो ड्राइवर वालों के लिए टेंथ पास होना चाहिए और आप लोग का एक्सपीरियंस होना चाहिए एटलीस्ट तीन साल का, ठीक है, ड्राइविंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। और इसका बाद आप देख सकते हैं आप लोग का वैलिड लाइसेंस होना चाहिए L M B and H M B. Okay, और knowledge of motor mechanism, motor mechanism में आप लोग का एटलीस्ट नॉलेज होना चाहिए। और पे मैट्रिक्स लेवल आप देख सकते हैं सेम का सेम जैसे जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट का था वैसे ही पे मैट्रिक्स लेवल है। तो अभी तक मैं जो भी बता रहा था तो एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट था, इसका बाद टेक्निकल पोस्ट है जो आईटीआई वालों के लिए एलिजिबल है। इसके बाद आप देख सकते हैं टेक्नीशियन के लिए एक पोस्ट है, अनरिजर्व के लिए एक पोस्ट है, जनरल वालों के लिए twenty eight years maximum age limit है। टेंथ पास होना चाहिए, टेंथ में आप लोगों का एटलीस्ट मार्क्स होना चाहिए फिफ्टी फाइव परसेंटेज और साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए। ओके, ऐसा नहीं है कि साइंस में मार्क्स होना चाहिए फिफ्टी फाइव परसेंटेज।
टेंथ में आप लोग का टोटल मार्क्स होना चाहिए 55 परसेंटेज। ओके, साइंस में अगर आप लोग का 40 परसेंट है तो तब भी आप लोगों के लिए सेम होगा। तो जो भी टेक्नीशियन का पोस्ट है सभी पोस्ट के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम है एंड डिजायरेबल क्वालिफिकेशन सेम है। ओके, तो आप देख सकते हैं आप लोगों का टेंथ पास होना चाहिए, टेंथ में साइंस एक सब्जेक्ट होना चाहिए, 55 परसेंट आप लोगों का टेंथ में मार्क्स होना चाहिए और आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। कौन कौन सा ट्रेड से, electronic mechanic, fitter, information technology and tool maintenance and instrument mechanic. Okay, तो आईटीआई सर्टिफिकेट अगर आप लोगों का दो साल का ये सब ट्रेड से है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग एनसीवीटी या एससीवीटी से आईटीआई किए हैं तो दोनों के लिए आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे। और अगर आप लोगों का दो साल का एक्सपीरियंस है एज एन अप्रेंटिसशिप, जैसे दो साल का होता है, तीन साल का होता है, अगर अगर आप लोगों का तीन साल का या दो साल का अप्रेंटिसशिप का हिसाब से एक्सपीरियंस है तब भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, आप लोगों का आईटीआई का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ओके, तो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, एक्सपीरियंस इन रेलिवेंट ट्रेड, जो भी ट्रेड बोला है उसमें अगर आप लोग का एक्सपीरियंस है तो आप लोगों के लिए अच्छा होगा, डिजायरेबल है, मतलब अगर नहीं रहेगा तो तब भी चलेगा। इसके बाद आप देख सकते हैं जॉब रिक्वायरमेंट, सिलेक्शन होने के बाद आप लोगों का क्या क्या जॉब होगा इसका बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं। इसके बाद देख सकते हैं जो टेक्नीशियन के लिए पोस्ट है, एक ही पोस्ट है अनरिजर्व के लिए, तो इसके लिए कौन सा ट्रेड एलिजिबल आप देख सकते हैं। इसके लिए जो कोपा ट्रेड है, computer operation and programming assistant trade eligible है। ओके, सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। इसका बाद आप देख सकते हैं टेक्नीशियन जो वेल्डर का वैकेंसी है तो एक ही पोस्ट है, एससी पोस्ट है और इसमें वेल्डर ट्रेड वालों अप्लाई कर सकते हैं, जो जो भी स्टूडेंट एससी से बिलोंग करते हैं वो सब स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इसका बाद जो वैकेंसी, एक ही वैकेंसी है ओबीसी वालों के लिए, तो क्या ट्रेड होगा, refrigeration and air conditioning mechanic, मतलब आरएसी जो ट्रेड होता है, अगर आप लोगों का पास आरएसी का सर्टिफिकेट है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो इतना सारा ट्रेड का वैकेंसी था। इसके बाद जनरल इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ सकते हैं, क्या क्या फैसिलिटीज़ आप लोग को मिलेगा। और अगर रिलैक्सेशन का बात करते हैं तो सेंट्रल का हिसाब से जो भी रिलैक्सेशन मिलता है, एस सी एस टी वालों को पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी वालों को तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसके बाद जनरल कंडीशन एंड इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ सकते हैं। तो ये जो फॉर्म है ऑनलाइन आप लोग को फिलअप करना पड़ेगा। ऑनलाइन फिलअप करने के बाद आप लोग को ऑफलाइन आप लोग को भेजना भी पड़ेगा, ठीक है। तो मोड ऑफ सिलेक्शन आप देख सकते हैं कैसे सिलेक्शन होगा। तो जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट के लिए जो भी पोस्ट हो सभी पोस्ट के लिए सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा, दो पार्ट होगा, mental ability test and general awareness and general English, मतलब एक ही एग्जाम होगा रिटन एग्जाम, तो उसमें दो पार्ट रहेगा, ठीक है। तो उसमें अगर आप लोग क्वालिफाई हो जाएंगे उसका बाद आप लोग को टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाएगा। इसका बाद आप देख सकते हैं जो टेक्नीशियन वालों के लिए, टेक्नीशियन वालों के लिए सबसे पहले ट्रेड टेस्ट होगा। अगर आप लोग ट्रेड टेस्ट में क्वालिफाई कर पाएंगे तो आप लोग को रिटन टेस्ट के लिए बुलाएगा। तो रिटन टेस्ट में टोटल तीन पार्ट रहेगा, mental ability test, paper two में रहेगा general awareness and general English and paper three में रहेगा कॉन्सर्न सब्जेक्ट। तो पेपर टू एंड थ्री जो रहेगा उसमें से आप लोग का मेरिट बनेगा, ठीक है। इसके बाद जो ड्राइवर पोस्ट है, ड्राइवर का सबसे पहले स्किल टेस्ट होगा, उसका बाद रिटन टेस्ट होगा।
अप्लाई कैसे करना है, अगर आप लोग चाहते हैं तो मैं आप लोग को स्टेप बाय स्टेप एप्लीकेशन करके दिखा सकता हूँ। तो ये आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि इसका एप्लीकेशन करने का जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, ये दिखाने का ज़रूरत है कि नहीं। तो जो भी स्टूडेंट अनरिजर्व कैटेगरी में बिलोंग करते हैं वो सभी स्टूडेंट को पाँच सौ रुपीज़ फ़ी पेमेंट करना पड़ेगा। जो भी S C S T P W D women या CSIR employee है वो सभी स्टूडेंट को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट करना नहीं पड़ेगा। तो इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया, तो आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो कब तक कर सकते हैं? नाइनटीन्थ मार्च, मतलब उन्नीस मार्च तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, शाम साढ़े पाँच बजे तक। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के बाद आप लोग को हार्ड कॉपी भेजना पड़ेगा। जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होगा उसको सेल्फ अटेस्टेड करके फ़ोटो, पासपोर्ट साइज फ़ोटो वगैरह सब कुछ दे के आप लोग को हार्ड कॉपी भेजना पड़ेगा। तो हार्ड कॉपी के जो एनवलप होगा, एनवलप का ऊपर में लिखना पड़ेगा कि application for the post of, जो भी पोस्ट होगा, ड्राइवर, टेक्नीशियन या जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, जो भी पोस्ट होगा आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद to the controller of administration CSIR structural engineering and research centre CSIR campus post बाग नंग एट टू एट सेवन, जो भी है ये एड्रेस में आप लोग को भेजना पड़ेगा इकतीस मार्च से पहले, ठीक है। मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले आप लोग को ये डॉक्यूमेंट्स को भेजना पड़ेगा। तब अगर आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के बाद डॉक्यूमेंट्स को नहीं भेजेंगे तो आप लोग का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है सबमिट नहीं होगा, ठीक है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन करने के बाद आप लोग को फॉर्म को भेजना भी पड़ेगा, तब आप लोगों का सब फॉर्म सक्सेसफुली सबमिटेड होगा और एडमिट कार्ड आप लोगों के लिए आएगा। तो ये था आज के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दिया हूँ। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके रखना। आने वाला हर टेक्निकल जॉब का आप लोग को ऐसे ही अपडेट मिलता रहेगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, बाय बाय।